और अगली प्रस्तुति है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन से। Rajat Kumar Garg, आप असम से हैं। लाल बहादुर शास्त्री पर हिंदी में अपने विचारों के साथ हमारे समक्ष।
यजन्ते सात्विका देवाने अक्षर अक्षांसी राजसः प्रेतान भूतगणाम अश्चायन से यजन्ते तामसा जना। People who are pure in heart and mind, good in nature and believes in light, worship the God of light. नमस्कार, मैं Rajat Kumar Garg, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय एवं न्यायिक अकादमी असम से मां कामाख्या की धरती से विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर में विराजमान सभी गणमान्य अतिथियों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी एवं पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती के अवसर पर मैं अपनी भावपूर्ण श्रद्धांजलि संसद के इस पटल से उनके चरणों में अर्पित करता हूं। राजस्थान के एक छोटे से कस्बे बयाना से लोकतंत्र के मंदिर में उद्बोधन हेतु मैं आने पर मैं लोकसभा अध्यक्ष, यूजीसी, PRIDE एवं राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय का आभार व्यक्त करता हूं। आत्मनिर्भर भारत, अमृतकाल में प्रवेश करता भारत, तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था भारत, विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत, चांद पर अपने छाप छोड़ता भारत, सूर्य की ओर तेजी से बढ़ता भारत, विश्व गुरु बनने की ओर अपने कदम अग्रसर करता भारत। यह कहते हुए मैं बड़ा ही गौरवान्वित महसूस करता हूं, परंतु आज के भारत को बनाने में श्रेय जाता है गांधी जी एवं शास्त्री जी जैसी उन महान विभूतियों का, जिन्होंने अपना सर्वस्व इस देश पर न्यौछावर कर इस देश को एक दिशा प्रदान की। लाल बहादुर शास्त्री जी उत्तर प्रदेश के मुगलसराय में जन्मा भारत माँ का एक सपूत, जिसमें देश के प्रति इतना लगाव था कि महात्मा गांधी के एक आह्वान पर 16 वर्ष की छोटी आयु में अपनी पढ़ाई को त्याग असहयोग आंदोलन में अपना हिस्सेदारी दी। शास्त्री जी एक सुनिश्चित काल के नेता ही नहीं अपितु एक प्रेरणादायी महापुरुष थे, जिनके विचार आज 21वीं सदी में भी प्रासंगिक हैं। 1965 में भारत पाक के युद्ध के समय उनका नेतृत्व आज भी प्रासंगिक साबित होता है। भू राजनीतिक तनावों एवं संघर्ष से ग्रस्त दुनिया में कूटनीति एवं शांतिपूर्ण बातचीत करने की प्रतिबद्ध शास्त्री जी की प्रतिबद्धता एक अनुस्मारक प्रदान करती है, जो कि भारत में संपन्न हुई जी ट्वेंटी में अपनाए गए दिल्ली डिक्लेरेशन में today's era is not an era of world के संकल्प में साफ साफ प्रदर्शित होती है। अभी शास्त्री जी के एक कथन को मैं यहाँ कोट करता हूँ, जो वो कहते हैं कि हम सिर्फ अपने लिए ही नहीं अपितु विश्व की शांति के लिए एवं शांतिपूर्ण विकास में विश्वास रखते हैं, जो वसुधैव कुटुंबकम के संकल्प को दर्शाता है, जो जी ट्वेंटी की theme one earth one family one future में भी देखने को मिलता है। शास्त्री जी से प्रेरित होकर भारत आज ग्लोबल साउथ लीडर के रूप में विकासशील देशों को सतत विकास लक्ष्यों को प्रदान करने में एक अहम भूमिका निभा रहा है।
उन विकट परिस्थितियों में जब भारत खाद्यान्न संकट से जूझ रहा था, तब शास्त्री जी का देशवासियों से एक दिन का अब उपवास करने का आह्वान नो हंगर के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ओर अग्रसर हमें दिशा प्रदान करता है। वर्ष 2030 तक एसडीजी के लक्ष्यों को सफलतापूर्वक पाने का भारत का संकल्प, उसकी नीति सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास में दिखाई पड़ती है। शास्त्री जी ने श्वेत क्रांति एवं हरित क्रांति के माध्यम से आत्मनिर्भर भारत की एक नींव रखी। आइए हम महात्मा गांधी जी एवं शास्त्री जी के इन सिद्धांतों को बनाए रखें एवं वर्तमान प्रधानमंत्री जी के विजन 2047 में भारत को दो तक विकसित राष्ट्र बनाने के एक संकल्प में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। इसी के साथ शास्त्री जी एवं गांधी जी को नमन करते हुए मैं अपना भाषण यहाँ समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।